नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपको हमारे YouTube channel Prakash math point में। और दोस्तों मैं हूं प्रकाश कुमार। दोस्तों आज rs aggarwal book का नया चैप्टर शुरू होने जा रहा है जिसका नाम धारा तथा नाव से संबंधित प्रश्न। धारा तथा नाव संबंधित प्रश्न, ठीक है, जिसको इंग्लिश में boat and stream बोला जाता है, ठीक है, स्ट्रीम। दोस्तों इसमें आप ट्रेन चैप्टर पढ़ चुके हैं, टाइम एंड डिस्टेंस पढ़ चुके हैं। ट्रेन के जो पढ़े हैं, ट्रेन में जो पढ़े हैं जो रूल, ठीक उसका अपोजिट रूल इसमें होता है, ठीक है। ज़रा समझेंगे इसको हम। ट्रेन में क्या होता है कि अगर एक ही दिशा में दो गो गाड़ी जाती है तो चाल घट जाती है, और विपरीत में आती है, इधर से एक जा रही है इधर से एक आ रही है तो चाल जुट जाता है। लेकिन नाव धारा में ठीक इसका उल्टा होता है, एक ही दिशा में जाता है तो चाल जुट जाता है और विपरीत दिशा में आता है तो चाल घट जाता है। वो कैसे होता है आप देखिएगा। देखिए पहले इस कॉन्सेप्ट को समझिए कि जुटता का है, ठीक है, ठीक है। देखिए मान लेते हैं कि नदी है, ठीक है, नदी, इधर पानी इधर की ओर बह रही है। देखिए ना, पानी मान तो कॉपी पे मान ले रहे हैं दोस्तों, तो नदी जैसे बहे इधर की ओर नदी बह रही है, तीर के निशान देख रहे हैं ना, इधर की ओर नदी बह रही है। और एक नाव जो है, एक नाव खेवैया है, लकड़ी है खेने वाला, ठीक है, ये नाव जो है इसी दिशा में जा रहा है, इसी दिशा में। तो दोस्तों जिधर पानी के बहाव है, इधर इधर की ओर बहाव है, बहाव इधर की ओर जा रहा है, ठीक है। बहाव मतलब कि न कहते हैं कि धार बहुत तेज है। हम लोग जब नदी में नहाने जाते हैं तो बोलते हैं ना कि यह धार बहुत तेज है। तो जिधर धार बह रहा है, जिधर धार बह रहा है ना, उसी दिशा में नाव चलेगा। तो नाव तो कुछ जो अपना इसको जो सहारा है, लकड़ी जो होता है, डंडा स्टिक, इससे उखेगा और पानी का धारा भी जिधर बह रहा है उधर की ओर जाएगा। तो नाव का चाल कुछ ना कुछ तो जरूर होगा और पानी का भी चाल कुछ ना कुछ होगा, यानी कि दोनों चाल जुट जाएगा, ठीक है। और एक बात और, अगर मान लेते हैं कि पानी इधर की ओर बह रहा है, ठीक है, इधर की ओर बह रहा है, इधर की ओर बह रहा है, और नाव इधर की ओर जाएगा, नाव इधर की ओर जाएगा, पानी इधर जा रहा है और नाव इधर जाएगा। तो दोस्तों नाव खे के आगे बढ़ना चाहेगा, लेकिन पानी कहेगा कि तरीका धीमे रुको, पानी रोकना चाहेगा उसको, लेकिन नाव आगे बढ़ना चाहेगा। इसका मतलब है कि चाल घटेगा, ये अपना ताकत से आगे मुँह बढ़ेगा और ये अपना ताकत से रोकना चाहेगा इसको, लेकिन नाव का चाल ज़्यादा होगा पानी से, इसलिए आगे बढ़ेगा नाव, ठीक है। याद रखिएगा हमेशा नाव का जो चाल होता है ना, पानी के चाल से, मतलब धारा के चाल से हमेशा ज़्यादा होता है, इस बात को आप याद रखिएगा, ठीक है। और देखिए इसमें क्या क्या चीज़ के जरूरी होता है। देखिए नाव की चाल, दोस्तों नाव की चाल को हम लोग VB से सूचित करते हैं, ठीक है, डिनोट करते हैं। VB मतलब वेलोसिटी ऑफ बोट, B से बोट और V से वेलोसिटी, मतलब नाव की चाल, ठीक है। और धारा की चाल, धारा की चाल को हम लोग VS से सूचित करते हैं, वेलोसिटी ऑफ stream, stream मतलब होता है दोस्तों धारा, ठीक है। तब दोस्तों नाव की चाल को बोलेंगे VB और धारा के चाल को बोलेंगे VS। बस इतना ही, आपको और कुछ फार्मूला इसमें याद नहीं करना है। बस देखिए जैसे जैसे बनाते हैं आप उसी तरह से बनाइएगा, आपको कहीं प्रॉब्लम नहीं आएगा, ठीक है। आप ऐसे भी बहुत टीचर बनाते हैं, VD मानते हैं, वेलोसिटी ऑफ डाउनवर्ड डायरेक्शन, तो यहाँ होता है VB plus VS होता है, ठीक है। ये होता है वेलोसिटी ऑफ अपवर्ड डायरेक्शन, मतलब VB minus VS। लेकिन ये सब आपको याद नहीं रखना है, ठीक है। हम डायरेक्ट यही दोनों से काम करेंगे, ठीक है। चाल जुट जाएगा, मतलब देखिए लिख लीजिए यहाँ, धारा के दिशा में, धारा के लिखिए यहाँ, धारा के दिशा में नाव की चाल, धारा की दिशा में नाव की चाल क्या हो जाएगा, जिधरे मतलब कि पानी बह रहा है और उधरे की ओर नाव जाएगा तो चाल जुट जाएगा दोस्तों। क्यों इसलिए जुट जाएगा क्योंकि पानी का बहाव कुछ ना कुछ होगा, धारा पानी के रफ्तार कुछ ना कुछ होगा, और नाव भी उधरे जा रहा है तो पनिया टेलेगा और नौवो भी अपना मतलब कि जिसको जितना उसका चाल है उससे रफ्तार से भागते रहेगा, और पानी की जितना रफ्तार है उतना रफ्तार से भी पीछे से धक्का देते हुए रहेगा, ठीक है। तो नाव का चाल जुट जाएगा धारा के दिशा में, जिधर पानी बह रहा है उधरे नाव जाएगा तो चाल जुट जाएगा, मतलब VB और प्लस VS हो जाएगा, ठीक है। और धारा के विपरीत, धारा के विपरीत नाव की चाल क्या हो जाएगा, घट जाएगा, ठीक है। पानी बह रहा है इधर की ओर और नाव जाएगा इधर की ओर विपरीत, तो चाल घट जाएगा। नाव अपना ताकत से आगे बढ़ना चाहेगा और पानी अपना ताकत से रोकना चाहेगा उसको, ठीक है। तो VB minus VS, ठीक है। लेकिन यहाँ नाव का चाल हमेशा ज़्यादा होगा पानी के चाल से, बहाव के चाल से, मतलब धारा के चाल से, ठीक है। अगर धारा के चाल ज़्यादा रहेगा नाव के चाल से तो नाव 3 किलोमीटर से खेहेगा, 5 किलोमीटर कहीं रफ्तार रहा पानी को तो 2 किलोमीटर पीछे ही फेंक देगा, नाव उलट जाएगा उधर, ठीक है। बस इतना ही चीज़ आपको याद रखिएगा, आपको पूरा चैप्टर बन जाएगा, कहीं दिक्कत नहीं होगा। आते हैं हम डायरेक्ट क्वेश्चन पे, और बाकी का चीज़ तो आपको पता है, चाल बराबर दूरी बटा समय, ठीक है, वही ट्रेन वाला फार्मूला लगेगा। आते हैं क्वेश्चन पे दोस्तों। 1 नंबर क्वेश्चन क्या कहता है, 1 नंबर नाव तथा धारा के एक नाव धारा की दिशा में 24 किलोमीटर की दूरी 4 घंटा में तय करती है तथा धारा के विपरीत इतनी ही दूरी तय करने में 6 घंटे लेती है। शांत जल में नाव की चाल कितनी है? देखिएगा, शांत जल मतलब कि रुका हुआ पानी में नाव की चाल कितनी है, यही पूछा है आपसे। तो देखिए धारा के दिशा में, धारा की दिशा में चाल क्या होता है? VB plus VS होता है। धारा के दिशा में चाल VB plus VS होता है। तो इधर चाल हो गया, इधर देखिए 24 किलोमीटर दूरी को 4 घंटे में तय करता है, तो दूरी बटा चाल, दूरी बटा समय चाल, दूरी बटा चाल समय है, नीचा चाल हुआ, इधर भी चाल है, 4 से कट जाएगा 6 बार में, यानी 6 किलोमीटर प्रति घंटा उसका चाल धारा के दिशा में हुआ। और धारा के विपरीत, तो विपरीत क्या होता है? VB minus VS, मतलब velocity of boat minus velocity of stream. विपरीत मतलब पानी इधर की ओर बह रहा है और नाव इधर की ओर आ रहा है, तो विपरीत में इतना ही दूरी मतलब 24 किलोमीटर की दूरी यह 6 घंटा में तय करता है, तो कुछ ना कुछ तो रोकेगा। तो चाल देखिए दूरी बटा समय चाल हो गया, चाल इधर VB minus VS, तो 6 से कर जाएगा 4 बार में, यानी 4 किलोमीटर प्रति घंटा उस नाव की चाल विपरीत में हुआ, धारा के विपरीत। ठीक है, तो आपसे पूछा क्या है, शांत जल में नाव की चाल। तो दोस्तों एक बात आप याद रखिएगा कि नाव के चाल जब पूछे तो दोनों के जोड़ के 2 से भाग, आप वेलोसिटी ऑफ stream मतलब धारा की चाल पूछे तो दोनों के घटा के 2 से भाग। तो बोट का नाव का चाल पूछा है तो VB पूछा है तो दोनों के चाल दोनों के जोड़ के 2 से भाग, 6 4 10 और 10 में 2 से भाग दे दीजिएगा, 2 से कर जाएगा 5 बार में, यानी कि नाव का चाल जो है ना 5 किलोमीटर प्रति घंटा है। ऑप्शन में देखिए किधर है, तो ऑप्शन में नहीं है, इसका मतलब है कि ऑप्शन नंबर ई आपका राइट आंसर हो गया। ठीक है, इसी में पूछता कि स्ट्रीम के चाल क्या है, मतलब कि धारा के चाल क्या है, तो दोनों के घटा के दूसरे भाग, 6 और 4 में अंतर 2 का, और 2 में 2 से भाग दीजिएगा 1, यानी 1 किलोमीटर प्रति घंटा। ठीक है, स्ट्रीम का अगर पूछता ये आंसर हो गया आपका। स्ट्रीम का पूछता तो दोनों के घटा के दूसरे भाग, 6 में से 4 गया 2 और 2 में 2 से भाग दीजिएगा तो 1 किलोमीटर प्रति घंटा। किसका चाल हो गया, धारा का चाल हुआ। तब ना दोस्तों धारा के दिशा में जा रहा है तो 5 है, नाव का चाल 5 है, एक चाल से ही नाव पानी जो है एक चाल से बह रहा है 1 किलोमीटर प्रति घंटा के चाल से, तो जुट जा रहा है तो 6 किलोमीटर हो जा रहा है, और विपरीत में 4 किलोमीटर हो जा रहा है। इसका मतलब है कि 5 के चाल से जा रहा है, एक के चाल से पानी रोक रहा है, तब ना 4 हो जा रहा है। ठीक है, आपका राइट आंसर ऑप्शन नंबर ई हुआ 5 किलोमीटर प्रति घंटा। आते हैं अगले क्वेश्चन पे। दोस्तों 2 नंबर क्वेश्चन क्या कहता है देखिएगा, एक नाव धारा की दिशा में 8 किलोमीटर की दूरी 1 घंटे में तय करती है तथा धारा के विपरीत 2 किलोमीटर दूरी 1 घंटे में तय करती है। धारा का वेग कितना है, मतलब धारा का चाल इस बार पूछ दिया है, पानी का चाल, बहाव का चाल। ठीक है, तो देखिए धारा के दिशा में, तो दिशा में क्या होता है, VB plus VS होता है। 8 किलोमीटर की दूरी 1 घंटा में तय करता है, तो 8 किलोमीटर दूरी अब बट्टा समय चाल हो गया, इधर भी चाल इधर भी चाल, तो काटिएगा तो 8 किलोमीटर प्रति घंटा चाल हो गया धारा के दिशा में। और धारा के विपरीत VB minus VS, कितना दूरी, 2 किलोमीटर की दूरी 1 घंटा में, 1 घंटा 2/1, यानी ऊपर दूरी बट्टा समय चाल हो गया, इधर भी चाल है, तो 2 किलोमीटर प्रति घंटा। तो आपसे पूछा है धारा का वेग, इस बार VS पूछा है, तो VS निकालने के लिए क्या बताए हैं, दोनों के घटा के दूसरे भाग, तो 8 में से 2 गया 6 और 6 में दूसरे भाग दीजिएगा, यानी 3 किलोमीटर प्रति घंटा आपका आंसर हुआ, जो ऑप्शन नंबर बी में है। दोस्तों बहुत टीचर इसका फार्मूला से बनाते हैं। फार्मूला क्या होता है, VS बराबर VD minus V up बाटा में 2, बात वही होता है, ठीक है, लेकिन ये सब आपको याद नहीं करना है, डायरेक्ट इस रूल से बनाइएगा, ठीक है। आते हैं अगली क्वेश्चन पे। दोस्तों क्वेश्चन नंबर 3 क्या कहता है, देखिएगा, एक नाविक धारा के अनुदिश 5 मिनट में 1 किलोमीटर की गति से तय करता है, मतलब कि 1 किलोमीटर 5 मिनट में तय करता है, तथा धारा के विपरीत 1 घंटे में 6 किलोमीटर की गति से नाव खेता है, मतलब खेता है मतलब नाव चलाता है। तो धारा के वेग, इसमें भी धारा का वेग पूछा है। धारा के अनुदिश, दोस्तों अनुदिश मतलब होता है धारा के दिशा में, मतलब VB plus VS। 1 kilometre की दूरी 5 मिनट में तय करता है, 5 मिनट, तो इसको घंटा में बदल लीजिए, काहे कि ऊपर किलोमीटर प्रति घंटा किलोमीटर में है तो नीचे घंटा में बदल लीजिएगा, तो इसको 1 गुना उल्टिएगा तो 60 बटा 5, 5 से कटिएगा इसको 12 बार में, यानी 12 किलोमीटर प्रति घंटा हुआ धारा के दिशा में चाल नाव की, ठीक है। अब विपरीत मतलब VB minus VS, चाल कितना है, 6 किलोमीटर की दूरी 1 घंटा में तय करता है, तो दूरी बटा समय चाल हो गया, तो 6 किलोमीटर प्रति घंटा। आपसे पूछा है धारा का वेग, धारा का वेग मतलब क्या, VS पूछा है, वेलोसिटी ऑफ stream, तो दोनों के घटा के दूसरे भाग, तो 12 में से 6 गया तो 6 बचा, और 6 में दूसरे भाग दीजिएगा, यानी 3 किलोमीटर प्रति घंटा इसका भी आंसर हुआ, जो ऑप्शन नंबर सी में है। आते हैं अगली क्वेश्चन पे। दोस्तों 4 नंबर क्वेश्चन क्या कहता है, देखिएगा, एक नाव धारा के विपरीत दिशा में 48 मिनट में 12 किलोमीटर दूरी तय करती है, यह धारा के गति 2 किलोमीटर प्रति घंटा हो तो शांत जल में नाव की चाल, शांत जल में नाव की गति कितनी है, मतलब चाल कितनी है। देखिए धारा के विपरीत, धारा के विपरीत बोला तो VB minus VS लिख कर रेडी रहिए। 12 किलोमीटर की दूरी 48 मिनट में तय करता है, तो 48 बटा में, ठीक है, दूरी बटा समय चाल हो गया, लेकिन समय यहाँ मिनट में है, ऊपर किलोमीटर में है, तो घंटा में बदल लीजिए, ठीक है। तो देखिए 12 गुने 60 ऊपर चल जाएगा, 48 नीचे चला जाएगा, ठीक है, उलट दिए हैं, तो 12 चौके 48 और 4 से कट जाएगा 15 बार में, यानी कि 15 किलोमीटर प्रति घंटा उस नाव के चाल हुआ धारा के विपरीत में, ठीक है। आज बोला है यहाँ यदि धारा की गति 2 किलोमीटर प्रति घंटा हो, धारा की गति मतलब कि VS 2 किलोमीटर प्रति घंटा है, 2 किलोमीटर प्रति घंटा है। तो ना शांत जल में नाव की चाल, शांत जल में नाव की चाल पूछा है, तो देखिए VB minus VS बराबर है 15 किलोमीटर प्रति घंटा, और VB हमको VB का मान निकालना है, तो VB और VS का मान तो दिया हुआ है 2 किलोमीटर, तो यहाँ माइनस वाला 2, ये वाला माइनस वाला वैल्यू उधर जाएगा तो प्लस में, तो 2 जो है इसके जगह पर 2 रखाएगा, 2 2 उधर जाएगा तो प्लस में, तो 15 प्लस 2 यानी कि 17 किलोमीटर प्रति घंटा नाव का चाल होगा शांत जल में। ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट आंसर हुआ। आते हैं अगली क्वेश्चन पे। दोस्तों क्वेश्चन नंबर 5 क्या कहता है, एक मोटर बोट बहाव के दिशा में 9 किलोमीटर की दूरी तय करने में 2 घंटे लेते हैं तथा बहाव की विपरीत दिशा में वह दूरी तय करने में 6 घंटे लेती है। स्थिर पानी में बोट की चाल कितनी है, मतलब नाव की चाल कितनी है, ठीक है। तो देखिए बहाव के दिशा में बोला है तो VB minus VB plus VS, 9 kilometre की दूरी 2 घंटे में तय करती है, तो दूरी बट्टा समय चाल हो गया, तो काटिएगा तो 4.5 किलोमीटर प्रति घंटा होगा, ठीक है। अब देखिए बहाव के विपरीत क्या होगा, VB minus VS होगा। इतना ही दूरी, जो दूरी है ना तय किया है दिशा में, वही दूरी को 6 घंटे में तय करता है, तो 6 से भाग दिए, 3 तिहाई 9, 3 दूना 6, 3/2 यानी कि 1.5 किलोमीटर, 1.5 किलोमीटर प्रति घंटा चाल है, नाव की चाल है विपरीत दिशा में। तो पूछा क्या, स्थिर में बोट की चाल, मतलब नाव की चाल पूछा है, नाव की चाल, ठीक है, VB पूछा है, तो दोनों के जोड़ के दूसरे भाग, तो 4.5 और 1.5 6 होगा, 6 को दूसरे भाग दीजिएगा तो 3 किलोमीटर प्रति घंटा आपका राइट आंसर हुआ, ऑप्शन नंबर ए में है, ठीक है। आते हैं अगले क्वेश्चन पे। 6 नंबर क्वेश्चन क्या कहता है, एक आदमी धारा के विपरीत 15 मिनट में 3/4 किलोमीटर नाव खे सकता है, मतलब नाव चला सकता है, तथा उसी दूरी को वापिस तय करने में उसे 10 मिनट लगते हैं। उसकी शांत जल में चाल तथा धारा के शांत जल में चाल का धारा की चाल से अनुपात क्या है। शांत जल में मतलब नाव की चाल, दोस्तों यहाँ नाव छूट गया होगा, या तो आप कॉमन सेंस लगा कर यहाँ आप समझ सकते हैं कि नाव का चाल, शांत जल में नाव की चाल और धारा के चाल का अनुपात पूछा है आपसे। तो देखिए एक ना धारा के विपरीत, तो विपरीत बोला है तो VB minus VS, विपरीत यही ना होगा, VB minus VS, 3/4, 3/4, 3/4, 15 minute में तय करता है तो 15 मिनट में है, इसको घंटा में बदल लीजिए 60 से भाग देकर, तो 3/4 है, उल्टेगा तो 60 ऊपर 15 नीचा चलाएगा, ठीक है। 15 चौके 60, 4 से 4 कैंसिल, यानी 3 किलोमीटर प्रति घंटा। और फिर बोला है तथा उसी दूरी को, उसी दूरी के मतलब उसी दूरी को वापिस, तो वापिस आया होगा, यहाँ ये नहीं बोला है कि धारा के दिशा में वापस, तो गया है विपरीत में तो आया होगा VB plus VS, वापिस तो यही आया होगा, गया होगा विपरीत आया होगा दिशा में, ठीक है। तो उतना ही दूरी, कितना 3/4 ही दूरी को यह 10 मिनट में तय कर लेता है, तो 10 60 से गुना भाग दे दीजिएगा तो घंटा में बदल जाएगा, तो 3/4 उल्टेगा तो 60 ऊपर 10 नीचे चलाएगा, ठीक है। 1 0 से 1 0, 4 का आधा 2, 6 का आधा 3, यानी 3 3 9/2, यानी कि 4.5 किलोमीटर प्रति घंटा। तो आपसे पूछा क्या है कि नाव की चाल, तो दोस्तों नाव की चाल आप यहाँ से निकाल लीजिए, VB निकाल लीजिए। तो VB 4.5 और 9, 4.5 और 3, 7.5। आप एक काम कीजिए, भी अनुपात में पूछा ना, एक बार लिख लीजिए VB अनुपात VS। देखिए पहले नाव का चाल बोला है तो VB लिख लीजिए। तो VB क्या होगा, दोनों के जोड़ के दूसरे भाग, तो 4.5 और 3 7.5, 7.5 को ऐसे लिखिएगा, 7.5 दोनों के जोड़ के दूसरे भाग, तो दूसरे भाग दे दिए, देखिए ना। अनुपात VS का वैल्यू मतलब दोनों घटा के दूसरे भाग, तो 4.5 में से 3 घट जाएगा तो 1.5 बचेगा, तो 1.5 को 1.5 लिखेंगे, और दोनों घटा के दूसरे भाग, तो 2 2 कट गया नीचा, और दशमलव दशमलव कट जाएगा, एक अंक बाद है 15 कम 15 और 15 पचे 75, यानी कि 5:1 आया आपका right answer. Velocity of boat अनुपात वेलोसिटी ऑफ stream, मतलब नाव का चाल अनुपात धारा का चाल बराबर 5:1, जो ऑप्शन नंबर डी में है। ठीक है, आते हैं अगली क्वेश्चन पे। 7 नंबर क्वेश्चन क्या कहता है, कोई मोटर बोट शांत जल में 36 किलोमीटर प्रति घंटा के चाल से चलती है। यहाँ मोटर बोट शांत जल में है तो इसका मतलब है सीधे वेलोसिटी ऑफ बोट का दिया हुआ है 36 किलोमीटर प्रति घंटा। ठीक है, यह धारा के विपरीत 1 घंटे 45 मिनट में 56 किलोमीटर दूरी 56 किलोमीटर जाती है धारा के विपरीत। तो विपरीत बोला है, इसका मतलब क्या कि VB minus VS विपरीत 56 किलोमीटर दूरी वह 1 घंटा 45 मिनट तय करता है। तो 1 घंटा 45 मिनट को आप घंटा में बदल लीजिए, 15 45 15 चौका 60, 4 एकम 4 3 7, 7/4, 7/4, तो 4 ऊपर भेज दीजिए, नीचे वाला ऊपर भेज दीजिए, 7 8 56, 8 चौका 32 किलोमीटर प्रति घंटा रफ्तार हुआ नाव का, किस दिशा में, धारा के विपरीत। तो आपसे पूछा क्या है, उतनी ही दूरी को धारा के अनुकूल तय करने में उसे कितना समय लगेगा, मतलब धारा के दिशा में उतना ही दूरी, कितना दूरी, 56 किलोमीटर दूरी तय करने में कितना समय लगेगा। तो आप यहाँ से पहले stream का वैल्यू निकाल लीजिए, बोट का तो आपको पता है 36 किलोमीटर, तो stream, तो बोट के जगह यहाँ रख दीजिए 36, और माइनस VS बराबर इधर 32 है प्लस में, ये 36 प्लस में उधर जाएगा तो माइनस में जाएगा, 36 माइनस 36, तो यहाँ माइनस VS बराबर इधर माइनस 4 बचेगा, माइनस माइनस कर जाएगा, तो VS का मान पता चल गया 4 किलोमीटर प्रति घंटा। अब पूछा है धारा के दिशा में, तो दिशा में जाना है 56 किलोमीटर दूरी, मतलब उतना ही दूरी को धारा के दिशा में, तो धारा के दिशा में जाएगा तो चाल तो जुट जाएगा, तो चाल जुट जाएगा, तो इसका चाल है 36 किलोमीटर नाव का, और पानी का चाल है 4 किलोमीटर, तो 36 और 4 40 के चाल से जाएगा। तो कर दीजिए 8 7 56, 8 5 40, यानी कि 5 1 कम 5 और 2 7। तो दोस्तों मिनट में आंसर दिया है 1 घंटा, तो आप इसको मिनट में बता लीजिए फ्रैक्शन को 60 से गुना कीजिए तो 5 से कट जाएगा 12 बार में, यानी 1 घंटा 12 दूने 24, 1 घंटा 24 मिनट है, ठीक है, 1 घंटा 24 मिनट कॉमा है, 1 घंटा 24 मिनट, ऑप्शन नंबर सी। आते हैं अगली क्वेश्चन पे दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 8 क्या कहता है, किसी मोटर बोट की शांत जल में 45 किलोमीटर प्रति घंटा है। बोट मतलब VS, velocity of VB, sorry VB 45 kilometre प्रति घंटा है, 45 किलोमीटर प्रति घंटा। यदि धारा के अनुकूल 80 किलोमीटर की दूरी तय करने में मोटर बोट को 1 घंटा 20 मिनट समय लगता है, समय ले तो उतनी ही दूरी धारा के विपरीत दिशा में तय करने में वह कितना समय लेगा। देखिए धारा के अनुकूल मतलब धारा के दिशा में, तब धारा की दिशा में क्या होता है, VB plus VS होता है दिशा में। 80 किलोमीटर की दूरी 1 घंटा 20 मिनट में, तो 1 घंटा 20 मिनट को आप घंटा बदल दीजिए, 60 से भाग देगा, 20 तिहाई 60, 3 एकम 3 1 4, 4/3, 4/3, तो 3 ऊपर भेज दीजिए, ठीक है, 4 से कट जाएगा 20 बार में, यानी 20 तिहाई 60 किलोमीटर प्रति घंटा हुआ। तो आप यहाँ से स्ट्रीम के चाल निकाल लीजिए, बोट के चाल पता है यहाँ 45, ठीक है, तो इस वेलोसिटी ऑफ स्ट्रीम के निकाल लीजिए, 60 प्लस ये वाला प्लस में 45 उधर आएगा तो माइनस में, तो 45 माइनस लिख दीजिए, तो VS बराबर कितना कितना आ गया 15 किलोमीटर प्रति घंटा। अतः अब विपरीत में जाना है, विपरीत में, विपरीत धारा के विपरीत, यहाँ लिख लीजिएगा धारा के विपरीत लगा समय, लगा समय, समय कितना होगा, 80 किलोमीटर की दूरी जाना है धारा के दिशा विपरीत में, विपरीत में जाना है, तब विपरीत जाएगा तो चाल तो घट के जाएगा, तब बोट का चाल है 45 किलोमीटर प्रति घंटा और धारा का चाल है 15 किलोमीटर प्रति घंटा, तो घट के जाएगा तो 30 किलोमीटर से जाएगा, 45 में से 15 घटिए जाएगा, मतलब 45 किलोमीटर प्रति घंटा के चाल से ही जा रहा है नाव, और इधर 15 किलोमीटर प्रति घंटा के पानी, 15 किलोमीटर प्रति घंटा के चाल से पानी रोक रहा है, तो 30 किलोमीटर आगे बढ़ेगा। देखिए ना, 1 घंटा में 45 किलोमीटर दूरी तय करता है नाव, लेकिन पानी जो है 15 किलोमीटर रोक रहा है, तो इसका मतलब है कि 30 किलोमीटर वो आगे बढ़ेगा, तो वही 30 से भाग दे दीजिए, तो 1 0 से 1 0, 3 दूना 6 और 2 8, इसको मिनट में बदल लीजिए, तो 2 घंटा 20 से कर जाएगा 3 से 20 बार में, यानी 2 घंटा एच से हावर, 2 घंटा और 20 दूना 40 मिनट, 2 घंटा 40 मिनट, ऑप्शन नंबर देखिए सी आपका राइट आंसर हुआ। ठीक है दोस्तों, आज गर्मी काफ़ी है, लेकिन चलिए कोई बात नहीं है, आप लोग के लिए वीडियो बनाना मेरा फर्ज है और आपका काम है कि शेयर कीजिए और लाइक कीजिए। दोस्तों इससे आगे का क्वेश्चन हम अगली वीडियो में लेकर आएंगे। वीडियो अच्छा लगा हो तो like, subscribe and share, comment करना ना भूलें। Thank you for watching दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में।